नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आप भी anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए है, क्योंकि सरकार ने यहाँ पर बड़ा अपडेट जारी कर दिया है दोस्तों, और वह अपडेट 20 जिलों का है। यानी कि जिन जिलों में सरकार द्वारा anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है, उनमें से 20 जिलों का विज्ञापन जारी होने का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अब दोस्तों आपको बता दें कि यह जिलों का विज्ञापन 10 अप्रैल से शुरू होना था, लेकिन चुनाव को ध्यान में रखते हुए चुनाव को लेकर सरकार ने इसकी डेट आगे खिसका दी। अब दोस्तों यहाँ पर क्या अंतिम तिथि निर्धारित की गई है, किस तारीख से आवेदन शुरू किए जा रहे हैं, आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। और आपको बता दें कि सरकार ने अभी पंद्रह जिलों का भी विज्ञापन जारी किया हुआ है। दोस्तों उसकी वीडियो हमने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दी है, आप वहां पे भी जाकर देख सकते हैं। अगर आपका ज़िला इस लिस्ट में ना मिले तो आप हमने जो पिछली वीडियो अपलोड की है आप वहां पे जाकर देख सकते हैं। अगर उस वीडियो में भी आपका ज़िला ना मिले तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब ज़रूर देंगे। आप अपना नाम और ज़िले का नाम कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अगर आप और भी जानकारी लेना चाहते हैं anganwadi के तहत तो दोस्तों आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आपसे निवेदन है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, वीडियो को पूरा वॉच करें, क्योंकि आज हम आपको इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। किस तारीख से आवेदन किया जाएगा, अंतिम तिथि क्या होगी, आपको क्या-क्या दस्तावेज चाहिए, क्या नए नियम इसमें लागू किए गए हैं और क्या पात्रता है, अंतिम तिथि क्या है, संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। anganwadi के तहत सरकार द्वारा अलग-अलग जिलों में ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत की जा रही है। अब दोस्तों सरकार द्वारा anganwadi के तहत आठ जिलों में ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत की गई थी और उसकी अंतिम तिथि भी सरकार द्वारा निर्धारित की गई थी, जिसकी अंतिम तिथि 16 अप्रैल और 17 अप्रैल थी। तो दोस्तों उन आठ जिलों का यहाँ पर आवेदन खत्म भी हो चुके हैं और अब जो नए ज़िले हैं उनका नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है। दोस्तों यह नोटिफिकेशन यह नोटिफिकेशन 10 अप्रैल से शुरू होना था, लेकिन चुनाव को ध्यान रखते हुए यह आगे खिसका दी है, यानी कि इनकी डेट जो थी वह आगे खिसका दी है। अब वह क्या डेट यहाँ की रखी गई है आवेदन करने की, आपको संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। अब दोस्तों आपको बता दें कि जो 20 जिले हैं वह कौन-कौन से हैं, आपको स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो नंबर वन पे जो यहाँ पर जिला दिया गया है वह है दोस्तों आपको यहाँ पर देख सकते हैं बाराबंकी। जो नेक्स्ट जिला है वह है मथुरा। और दोस्तों यहाँ पर जो अगला जिला दिया गया है वह है बिजनौर, मिजोरम, मिर्जापुर। दोस्तों चंदौली, पीलीभीत, एटा, रामपुर, फर्रुखाबाद। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट है संत कबीर नगर। तो दोस्तों सरकार द्वारा इन जिलों में आवेदन की प्रक्रिया 5 मई से शुरू की जा रही है। यह सरकार द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, इन जिलों में anganwadi के तहत चार पदों पर ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होनी है। वह दोस्तों anganwadi कार्यकर्त्री, mini anganwadi कार्यकर्त्री और दोस्तों सहायिका anganwadi, इन पदों पर यहाँ पर anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होनी है। और साथ ही जो anganwadi supervisor है, इन पदों पर भी यहाँ पर आवेदन शुरू किए जाएंगे। और वह किन जिलों में होंगे वह भी आपको बताएंगे। आपको बता दें यहाँ पर तिरपन हज़ार पदों पर anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होनी है। अब दोस्तों जो आगे के नेक्स्ट जिले हैं उनके बारे में भी आपको यहाँ पर बता देते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको क्या दस्तावेज चाहिए होंगे और यहाँ पर एज लिमिट क्या दी गई है वह आपको बता देते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो एज लिमिट दी गई है वह 21 से 45 वर्ष दी गई है और यह 21 से 45 उन व्यक्तियों के लिए है जो व्यक्ति anganwadi कार्यकर्त्री और mini anganwadi कार्यकर्त्री के पद पर ऑनलाइन आवेदन करेंगे। अब जो यहाँ पर 50 वर्ष निर्धारित की गई है, जिनके अंतिम जो एज यहाँ पर निर्धारित की गई है, यह केवल उन व्यक्तियों के लिए है जो anganwadi सहायिका के पदों पर ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। अब दोस्तों जो supervisor पद है, supervisor पदों के लिए सरकार ने यहाँ पर 21 से और दोस्तों 35 वर्ष एज निर्धारित की हुई है, यानी कि supervisor के लिए वही व्यक्ति आवेदन कर सकते हैं जो 21 से दोस्तों 21 से और 35 वर्ष के बीच जिनकी एज होगी। अब दोस्तों आपको यहाँ पे आगे बताते हैं कि यहाँ पे आपको क्या-क्या महत्वपूर्ण दस्तावेज चाहिए होंगे उसके बारे में भी आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको जो आपकी योग्यता है वह 10वीं, 12वीं, ग्रेजुएशन या फिर 5वीं जो भी है आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड चाहिए होगा, वोटर कार्ड आईडी आपके पास होना चाहिए, पैन कार्ड, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र दोस्तों, और वह मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए जो आपका नंबर चालू है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर 5वीं का सर्टिफिकेट चाहिए होगा। अगर आप anganwadi सहायिका के पद पर ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आप 5वीं पास होनी चाहिए। अगर आप दोस्तों यहाँ पर हाई स्कूल पास किए हुए हैं तो आप यहाँ पर anganwadi यानी कि mini anganwadi के पद पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब बात आती है आपकी इंटरमीडिएट की। अगर आप anganwadi कार्यकर्त्री के पद पर ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट चाहिए होगा।
अब दोस्तों बात आती है ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन के लिए कौन आवेदन कर सकता है, यानी कि जो व्यक्ति ग्रेजुएशन किए हुए है वह व्यक्ति anganwadi के तहत supervisor के पद पर ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। अब दोस्तों ये किन किन जिलों में यहाँ पर anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा, यानी कि supervisor के पद पे किन जिलों में आवेदन किए जाएंगे वह भी आपको बताया जाएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपको जो बाकी के दस जिले हैं उनके बारे में आपको यहाँ पर बता देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर दिया गया है गौतम बुद्ध नगर, शामली, गोंडा, सीतापुर और दोस्तों हापुड़। इनके बारे में अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। सीतापुर और हापुड़ के बारे में अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है कि कब से सरकार यहाँ पर आवेदन शुरू कर रही है, ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन अभी तक इन दो जिलों में नहीं आया है। फिर आता है आपका उन्नाव, नेक्स्ट है आपका यहाँ पर जालौन, इलाहाबाद, अमरोहा, औरैया। दोस्तों यह तमाम जो ज़िले हैं सरकार इन ज़िलों में आपका जो आवेदन की प्रक्रिया है वह दस मई से शुरू करने जा रही है। अब जो इसकी अंतिम तिथि है, जी हाँ दोस्तों, जो सरकार ने इसकी अंतिम तिथि निर्धारित की हुई है वह सत्रह मई। सत्रह मई तक यहाँ पर anganwadi के तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया समाप्त हो जानी है। अब दोस्तों आपकी जो सत्रह मई यहाँ पर अंतिम तिथि दी गई है, इसमें आपका आवेदन भी हो लेना है, यहाँ पर आपका चयन भी हो लेना है, आपका सिलेक्शन भी हो लेना है और दोस्तों यहाँ पर आपकी जो सैलरी दी जाएगी वह भी बढ़ाकर दी जाएगी। अब आपकी सैलरी कितनी बढ़ाकर दी जाएगी अभी तक इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं दिया गया है। केवल नोटिफिकेशन में यही लिखा हुआ आया है कि इसमें anganwadi के तहत सैलरी में भी बढ़ोतरी की जाएगी। अब दोस्तों हमने जो जानकारी थी आपको दे दी है। अगर इन जिलों में से आपका ज़िला नहीं है तो आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। और आपसे निवेदन है कि जितना हो सके वीडियो को लाइक करें और जैसे ही आप कमेंट करें, कमेंट में अपना नाम और अपने ज़िले का नाम ज़रूर लिखें। अब दोस्तों जो जानकारी सरकार द्वारा नोटिफिक नोटिफिकेशन के जरिए दी गई थी वह हमने आपको विस्तार पूर्वक यहाँ पर बता दी है। अगर अब भी आपका कोई सवाल है anganwadi के तहत तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब ज़रूर देंगे। और दोस्तों जो बाकी के ज़िले रह गए हैं उनमें भी सरकार जल्द ही उनका नोटिफिकेशन जारी करने वाली है। जैसे ही सरकार द्वारा वह नोटिफिकेशन आता है तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस यूट्यूब चैनल पर यानी कि yojana online 4u channel पर सबसे पहले आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। अब दोस्तों उस जानकारी के लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि हम आपके लिए अलग-अलग तरह की जानकारियाँ और जैसे ही सरकार द्वारा नोटिफिकेशन जारी होता है तो सबसे पहले आपको इसी चैनल के द्वारा जानकारी दी जाती है। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। घर रहिए, सुरक्षित रहिए।